दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग मतलब बीपीएससी के माध्यम से एक लेटर पब्लिश किया गया है। यह लेटर आपको बता दें कि BPSC TRE 2.0 के अभ्यर्थियों के लिए है। इसमें एग्जाम का जो न्यू schedule है, न्यू डेट है, वह पब्लिश किया गया है। हालांकि इस लेटर को देखते ही आप समझ जाएंगे, लेकिन इसमें कुछ कन्फ्यूज़न भी है जो आपको क्लियर करना बहुत ही आवश्यक है। एग्ज़ाम कब होना है आपका, अगर वह मालूम नहीं रहेगा तो तैयारी करके भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर एग्ज़ाम छूट जाता है तो बहुत ही दिक्कत होगा। इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे, खासकर भाषा वाले अभ्यर्थियों के लिए, इसमें जो दो दिन भाषा का एग्ज़ाम दिया गया है वह किसके लिए है। एक एक करके हम इसमें आपको क्लियर करेंगे, सारा डाटा बताएंगे। सबसे पहले आप समझिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एग्ज़ाम सात बारह दो हज़ार तेईस से आपको पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस तक होना है। लेकिन सात बारह दो हज़ार तेईस मतलब सात दिसंबर को जो एग्ज़ाम होगा वह दो पाली में होगा। पहले हम सात तारीख के एग्ज़ाम को देख लेते हैं अच्छे से। देखिए आपके सामने यहाँ पर लिखा गया है जो डेट है वह गुरुवार, यहाँ पर सात तारीख बारहवां महीना मतलब दिसंबर 2023 को एग्ज़ाम जो होना है वह दो पाली में। पहला जो 10 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक परीक्षा होगा और दूसरा ढाई बजे से पाँच बजे तक। इसमें जो प्रथम पाली है, इस प्रथम पाली में प्रधानाध्यापक पद के लिए जो आपको पता होगा कि पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा बीसी और एबीसी जो कल्याण विभाग से वैकेंसी आई थी उसका एग्जाम होगा। वहीं एससी एसटी वेलफेयर जो अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग का वैकेंसी था उसका एग्जाम इस प्रथम पाली में होना है जो कि सात तारीख होगा। लेकिन वही हम सेकेंड सिटिंग का बात कर ले, द्वितीय पाली का, तो सात तारीख को ही यहाँ पर विषय संगीत और आपको बता दें कला, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग नाइन टेंथ के लिए एग्जाम होगा। देखिए यहाँ पर पहले इंडिकेट कर दिया गया है, यहाँ पर संगीत और कला के लिए एग्जाम होना है जो कि नाइन टेंथ अभ्यर्थियों के लिए है। और यहीं पर आपको अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग का ही एग्जाम सिक्स टू एट के लिए जो कि कला और संगीत के लिए होगा। यहाँ पर आप समझ गए होंगे। आगे आते हैं, हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट जो एग्ज़ाम डेट है वह अगले दिन आठ तारीख को शुक्रवार को होना है। इसमें दो एग्ज़ाम होगा। देखिए सबसे पहले आपको पता है कि शिक्षा विभाग का एग्ज़ाम होगा और दूसरा पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग जो कल्याण विभाग की वैकेंसी आई है उसका एग्ज़ाम होना है। सबसे पहले आप बात समझिए कि यहाँ पर विषय हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत एवं कंप्यूटर के लिए एग्जाम होना है, जो कि आपको शिक्षा विभाग से अभ्यर्थी फॉर्म भरे हैं नाइन टेंथ के लिए, उसके लिए होना है। फिर वहीं अगर बात करते हैं कि पिछड़ा एवं अति पिछड़ा कल्याण विभाग के लिए नाइन टेंथ के लिए फॉर्म भरे हैं, इसमें संगीत और कला विषय को छोड़कर, संगीत या कला विषय को छोड़कर आ, इसका भी एग्ज़ाम इसी डेट में होना है। फिर यहीं आपको S C S T welfare जो कि अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सिक्स टू एट के लिए अभ्यर्थी फॉर्म भरे हैं, उसका इतना विषय का एग्जाम इस दिन होना है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं नौ बारह दो हज़ार तेईस, मतलब उससे अगले दिन शनिवार को जो एग्ज़ाम होगा वह भी आ, आपको बता दें दो विभाग का होगा। पहला आपको पता है कि यहाँ पर शिक्षा विभाग का और दूसरा कल्याण विभाग का। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझिएगा कि शिक्षा विभाग का जो एग्ज़ाम होना है वह सिक्स टू एट के लिए होगा यहाँ पर, और कल्याण विभाग का भी सिक्स टू एट के लिए होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप सिक्स टू एट के लिए है और यह भी सिक्स टू एट के लिए है, लेकिन सिक्स टू एट का दोनों एग्जाम है किस किस विषय का होगा आप थोड़ा सा समझिएगा। देखिए शिक्षा विभाग से जो भी अभ्यर्थी फॉर्म भरे हैं गणित विज्ञान, गणित एवं विज्ञान के लिए और सामाजिक विज्ञान के लिए, उसका एग्जाम नौ बारह दो हज़ार तेईस को होगा। फिर वही बात करें सिक्स टू एट के लिए जो अभ्यर्थी भाषा से फॉर्म फिलअप किए हैं हिंदी और अंग्रेजी का, उसका भी एग्जाम नौ बारह दो हज़ार तेईस का होगा। आप समझ गए होंगे, मैं ऐसा करता हूँ। देखिए आगे जो दस तारीख को एग्जाम होना है रविवार को, इसमें देखिए शिक्षा विभाग से जो वैकेंसी आई है सिक्स टू एट के लिए, वह आपको अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू के लिए एग्जाम होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको शिक्षा विभाग, जो कि आपको कल्याण विभाग नहीं, शिक्षा विभाग सिक्स टू एट के लिए एग्जाम होना है, जो कि आपका लैंग्वेज पेपर है अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू। लेकिन यहाँ पर आप फिर से थोड़ा सा समझिएगा, यहाँ पर भी दिया गया है विषय भाषा का जो एग्जाम है वह आपको यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी दिया गया है, लेकिन यह आपको बता दें यह कल्याण विभाग का है, जो कि पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा के लिए बी सी बी सी के लिए है, सिक्स टू एट के लिए। लेकिन हम अगर शिक्षा विभाग का बात करें, है ना, आपने फॉर्म डालते समय देखा होगा कि शिक्षा विभाग के लिए अलग से वैकेंसी था और कल्याण विभाग के लिए अलग से वैकेंसी था। तो सिक्स टू एट के अभ्यर्थियों के लिए अंग्रेजी, हिंदी और संस्कृत, उर्दू का जो एग्जाम होगा वह दस बारह दो हज़ार तेईस को शिक्षा विभाग वाला होगा, और कल्याण विभाग वाला आपको नौ का ही होगा, जो कि हिंदी और अंग्रेजी के लिए होगा। फिर आगे बात करते हैं, आपको पता होगा कि एक एग्ज़ाम जो लास्ट में वैकेंसी आई है वन टू फाइव के लिए, इसका एग्ज़ाम डेट इससे पहले वाले schedule में पंद्रह को रखा गया था, लेकिन यह आपको चौदह बारह दो हज़ार तेईस को गुरुवार को एग्ज़ाम होना है, जो वन टू फाइव सभी विषय के लिए होगा। इसमें आपको समान, फिर उर्दू और आगे बांग्ला का एग्ज़ाम होगा। इसमें आपको पता होगा कि इसमें भी दो टाइप की वैकेंसी थी, एक शिक्षा विभाग का और एक कल्याण विभाग का। शिक्षा विभाग और कल्याण विभाग का दोनों का एग्जाम इसी दिन होने वाला है चौदह बारह दो हज़ार तेईस को। फिर कुछ अभ्यर्थियों के मन में ऐसा कन्फ्यूज़न होगा कि जो अभ्यर्थी कल्याण विभाग के लिए वैकेंसी भी फिलअप फिलअप किए थे वन टू फाइव के लिए और शिक्षा विभाग का भी, तो वह एक साथ दो एग्जाम कैसे दे पाएंगे। तो आपको बता दें दोनों एग्जाम मर्ज करके ले लिया जाएगा एक ही दिन, जो कि आपको यहाँ पर देखिए यह प्रथम पाली में होने वाली एग्जाम है, प्रथम पाली में एग्जाम होने वाली है। देख सकते हैं आपको यह एग्जाम प्रथम पाली में होगी, जो आठ तारीख के बाद वाला एग्जाम है वह आपको प्रथम पाली जो बारह बजे से लेकर आपको ढाई बजे तक एग्जाम होगी।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं आगे जो सबसे लास्ट है, इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस जो कि शुक्रवार को एग्जाम होगा वह एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए अभ्यर्थियों के लिए होगा। यहाँ पर शिक्षा विभाग और पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा कल्याण विभाग के लिए है। बीसी और एबीसी वेलफेयर जो डिपार्टमेंट है वहाँ से जो वैकेंसी आई है उसका एग्जाम सभी विषय के लिए, यहाँ पर देख सकते हैं आप, सभी विषय के लिए एग्जाम जो है यहाँ पर प्रथम पाली में पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग का जो एग्जाम है वो आप देख सकते हैं सबसे लास्ट में S C S T welfare department का एग्जाम एलेवन ट्वेल्थ के लिए ऑल सब्जेक्ट के लिए आपको पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को ही होगा। देखिए यहाँ पर अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। यह लेटर ऑथेंटिक है, आप बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि परीक्षा नियंत्रक का सिग्नेचर भी है और आज का यह लेटर पब्लिश किया हुआ है। साथियों, वीडियो में अभी तक बने हैं तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।